हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों आज एक और अच्छी भर्ती के बारे में बात करने वाला हूं जिसमें करीबन 2000 के आसपास पद हैं और ये आवेदन करने के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके ऊपर काफ़ी खुल के विचार करेंगे, उससे पहले बता दूं अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन बटन को भी दबाएँ, यानी कि दोस्तों लेटेस्ट Notification के साथ हमेशा सबसे पहले आप अपडेट रहेंगे। तो दोस्तों BEC यानी कि broadcast engineering consultation limited Indian company के अनुसार एक भर्ती निकली है जिसमें मेन पावर्स और man powers counsellings, accountant, junior engineering इन पदों पे भर्ती होने जा रही है। तो दोस्तों इनके लिए बता दें कि क्वालिफिकेशन सिर्फ अभ्यर्थी उनके लिए ज़रूरी होगा जिनके technical department, electricals, mechanicals trade wise भर्ती होगी, जैसे कि जिन्होंने B bachelor degree, ITI, polytechnical कर रखा है तो वो अभ्यर्थी इसमें आवेदन करें। तो दोस्तों आपको बता दें कि इसमें कुछ पोस्टें हैं जो ट्रेड वाइज निर्धारित की गई है, जैसे कि दो हज़ार छह सौ चौरासी पोस्टें हैं जिन पदों पर भर्ती होने वाली है। तो दोस्तों हम इसके पूरे Notification को जानने की कोशिश करेंगे। उससे पहले हम थोड़े से इसके मोस्ट बातें जान लेते हैं, आवेदन कैसे करेंगे, आवेदन प्रक्रिया कब से शुरू होगी इसके बारे में ये जान लेते हैं, फिर बाद में आगे चलेंगे इसके Notification पे। तो दोस्तों brand brand casted casting engineering consultant Indian limited के अनुसार दो हज़ार छह सौ चौरासी पदों पे सिल्क मैन पावर मैन की भर्ती होने जा रही है, जिसकी उम्मीदवारों को बता दें कि पच्चीस सात दो हज़ार उन्नीस यानी कि जुलाई के पहले माह से पहले आवेदन करना होगा। तो दोस्तों आपको इसके अनुसार ये बता दें कि ये आवेदन प्रक्रिया पूरी ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों से होगी। आप चाहे तो इसकी ऑनलाइन प्रक्रिया कर सकते हैं या फिर ऑफलाइन प्रक्रिया कर सकते हैं। तो दोस्तों पदों का विवरण देखें तो दोस्तों दो हज़ार छह सौ चौरासी पद हैं, जिसमें कुछ कुशल जन जी एस की पावर पावरमैन की होगी करीबन तेरह सौ बयालीस पोस्ट है और जनशक्ति की बात करें तो दोस्तों तेरह सौ छत्तीस के आसपास पोस्ट होगी। सलाहकार लेखाकार की इनकी पाँच पोस्ट छः सात पोस्ट होगी। उम्मीदवारों की आयु निर्धारित सीमा से बात करें तो आयु सीमा की बात करें मैक्सिमम 18 से 45 वर्ष होगी और पोस्ट एक और नियम अनुसार छूट भी दी जाएगी। दोस्तों ये हुई आपकी पोस्ट और आयु सीमा की बात। अब क्वालिफिकेशन की बात करते हैं शिक्षक योग्यता की। दोस्तों थोड़ा सा ध्यान से सुने इस बात को, आपके लिए क्वालिफिकेशन महत्वपूर्ण है। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन तो आप जरूर आवेदन करें। उम्मीदवारों के लिए आठवीं पास होना जरूरी है, ITI, और आपको बता दें कि साथ में बीटेक इलेक्ट्रिकल से बीकॉम, बीएससी, बीएमबी होना जरूरी है, एमबीए होना जरूरी है। ये आपको किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय योग्यता होनी चाहिए। पोस्ट ग्रेजुएट योग्यता वाले भी अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर देंगे। तो दोस्तों आपके लिए महत्वपूर्ण बात एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, ITI वाले अभ्यर्थी, आठवीं पास अभ्यालय, अभ्यालय, अभ्यालय वाले अभ्यर्थी और इसी दौरान बीटेक वाले अभ्यर्थी भी आवेदन करेंगे। तो दोस्तों ये हुई इन योग्यताओं की बात। अब आगे चलते हैं, इसके बारे में आवेदन कैसे करेंगे आप। तो दोस्तों चयनित प्रक्रिया सबसे पहले आपको बता दें लिखित एग्जाम होगी। आ, पहले आपको बता दें पहले फिल्म फॉर्म फिल करना होगा, उसके बाद में आपको आ, जैसे कि फॉर्म फिल करने के बाद कुछ दिनों बाद आपके एडमिट कार्ड जारी होंगे, फिर एग्जाम डेट फिक्स होगी, फिर उसके अनुसार आपको एग्जाम देनी होगी। वेतन की बात करते हैं दोस्तों, इसमें करीबन आपको तीस हज़ार से पचास हज़ार तक सैलरी होगी और इसमें पोस्टों के अनुसार निर्धारित की गई है, सैलरी भी आपको उसी, उसी के अनुसार दी जाएगी। आवेदन शुल्क यानी कि अगर आप किसी भी प्रकार की वैकेंसी का फॉर्म फिल करते हैं तो दोस्तों कुछ वैकेंसी में शुल्क दिए जाते हैं, कुछ में नहीं दिए जाते। जैसे कि आपको बता दें आज इसका आवेदन शुल्क क्या होगा, सामान्य जनरल कैटेगरी ओबीसी कैटेगरी के लिए करीबन पाँच सौ रुपये पे करना होगा। अब दोस्तों जिस कैटेगरी में छूट दी जाती है उन कैटेगरी की बात करें एससी और एसटी की, तो इसमें दो सौ पचास रुपये आवेदन शुल्क होगा। आवेदन करने के लिए आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, जो 25 जुलाई से पहले वेबसाइट के पर आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों इसकी अंतिम तारीख निर्धारित हो चुकी है 25 जुलाई। तो यानी कि दोस्तों ये दस सात दो हज़ार उन्नीस से शुरू हो चुके हैं, यानी कि अभी आवेदन प्रोसेस चल, चल रहा है और इसके लिए आपको आवेदन करना होगा। अब चलते हैं दोस्तों इसके ऑफिशियली Notification पे। दोस्तों मैं आपको इसका ऑफिशियली Notification का लिंक आपको नीचे प्रोवाइड करवा दूंगा। जिससे पहले आपको बता दें कि अगर आप स्वयं आवेदन करते हैं तो आवेदन करने के लिए आपको कैसा विवरण होगा। तो दोस्तों अगर आप इस पोस्ट के लिए यानी कॉन्स्टिट्यूट जॉब के लिए आवेदन करना चाहते हैं, तेरह सौ बयालीस पदों पर लखनऊ लोकेशन होगी जॉब की। आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, पच्चीस सात से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको लिए सबसे पहले इसका लिंक पे जाना होगा, ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको यहाँ से अप्लाई शुरू करना होगा। अगर इसी दौरान दोस्तों सिल्क माध्यम से करना चाहते हैं तो ITI वाले अभ्यर्थियों की तेरह सौ छत्तीस पोस्टें होगी, इन पोस्टों पे आप आवेदन करेंगे। ये भी आपकी जॉब लोकेशन होगी लखनऊ में। तो दोस्तों इसमें की आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, अप्लाई करने जाते हैं तो आप स्वयं आवेदन कर सकते हैं। डाटा एंट्री की बात करते हैं, सौ पोस्टों पे होगी, ये भी जॉब लोकेशन लखनऊ में होगी। तो दोस्तों सारी पोस्टों का ल, ल, जॉब लोकेशन लखनऊ में होने वाले हैं, अप्लाई शुरू हो चुके हैं, इन सभी के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हुआ इन पोस्टों का विवरण। अब जूनियर इंजीनियर सिविल ब्रांच वाले अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि उनकी जॉब लोकेशन दिल्ली में होने जा रही है। तो दोस्तों ये हुआ आज की इस भर्ती का पूरा प्रोसेसर। अगर अगली भर्ती के बारे में जानना है तो दोस्तों ऐसे ही हमारे वीडियो को लाइक करें। और दोस्तों अगर आप स्वयं आवेदन करना चाहते हैं तो दोस्तों इस अप्लाई पे क्लिक करें, यानी कि एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं दोस्तों, इसके अप्लाई पे क्लिक करना होगा, तब जाके आप आवेदन कर पाएंगे। अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स है उनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों मैं अब आपको अप्लाई करने के बारे में थोड़ा सा प्रोसेसर बता देता हूँ, फिर बाद में आप स्वयं भी आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको बता देगा अगर आप स्वयं आवेदन करते हैं तो दोस्तों इसका कोई ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है, छोटी सी दिक्कत आएगी, बस आपको अपने नियम अनुसार आपको ध्यान देना होगा कि आ, कौन सी चीज़ क्या है क्या नहीं है, क्या आप उसके लिए योग्य हैं, तो आप यस और नो में जवाब देते रहें और अपना फॉर्म फिल करते रहें। जिससे पहले आपको ले चलते हैं दोस्तों इसके ऑफिशियली Notification पे।
तो दोस्तों इसका ऑफिशियली Notification का लिंक भी आपको नीचे प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, आप चाहे तो वहाँ से देख सकते हैं या इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर जाके इसका और Notification देख सकते हैं। जैसे कि दोस्तों ये है इसका ऑफिशियली ब्रांच कॉस्ट इंजीनियरिंग और टेक्निकल डिपार्टमेंट के अनुसार ये लिमिटेड भर्ती होगी। वैकेंसी की बात करते हैं, एप्लीकेशन इन इंटरव्यू एम्प्लॉयमेंट के अनुसार होगी। तो दोस्तों इसमें आपको बता दें कि क्वालिफिकेशन के अनुसार एक्सपीरियंस होल्डर वाले अभ्यर्थी भी आवेदन कर सकते हैं, जिनके पास एक्सपीरियंस है वो भी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये maximum qualification bachelor degree ITI science biology और क्वालिफिकेशन हॉस्पिटल वगैरह जो भी है आपके पास तो आवेदन कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। पहली पोस्ट के लिए, सेकंड पोस्ट के लिए भी आपको आवेदन करना होगा। तो दोस्तों इस पोस्ट के लिए आपको बता दें कि ये पूरा प्रोसेसर ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों माध्यम से है। तो दोस्तों अब आपको बता दें कि कौन सा ऑनलाइन होगा कौन सा ऑफलाइन होगा जिसके लिए आप अप्लाई करेंगे। तो दोस्तों इस भर्ती के लिए मैं आपको इतना ज़रूर बता दूं कि आप अगर ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वहां पे ध्यान दें। तो दोस्तों ये ऐसा आप अप्लाई करते हैं तो आपको ऐसा लिंक मिलेगा जिसके लिए आपको सिलेक्ट के अनुसार मैनेजमेंट पावर के अनुसार आपको क्वालिफिकेशन निर्धारित करनी होगी। First name, middle name, last name. तो आप जो भी है महिला और पुरुष दोनों अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। ईमेल होना जरूरी है, आपके आधार नंबर होना जरूरी है, पैन कार्ड नंबर है तो वो भी डाल सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ के अनुसार आप ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैरिड ये भी आपको सिलेक्ट करना होगा। जो भी कैटेगरी है आप वो भी आवेदन कर सकते हैं। और अपने रेगुलर नंबर्स और मोबाइल नंबर्स, जो भी फादर्स नेम, मदर्स नेम जो भी है, आप इस पूरे फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा टफ नहीं है, आप बिल्कुल आसान है फॉर्म फिल करने का तरीका। और दोस्तों एग्जाम की बात करें तो दोस्तों एग्जाम पैटर्न के लिए आपको बता दें ऑल इंडियन जीके यानी कि जनरल नॉलेज, वही मैथ साइंस वगैरह आपके पास ये आएगी। पर आपको बता दें इसमें 120 नंबर का पेपर होगा और सबसे अच्छी बात ये होगी कि आपके लिए इसमें 35 नंबर की आपकी टेक्निकल डिपार्टमेंट के सब्जेक्ट के अनुसार आपके पास इसके क्वेश्चन आने वाले हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा हमारा वीडियो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। दोस्तों अगर आपको इससे रिलेटिव किसी प्रकार की समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।